Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम Class-6 History का एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Asoka, The Emperor Who Gave Up War. Hindi में अशोक कहेंगे। अशोक वो सम्राट जिन्होंने की वॉर को, युद्ध को गिव अप किया, त्याग दिया, छोड़ दिया। Asoka जिस किंगडम के किंग थे, जहाँ के राजा थे, वो 2000 साल से भी पहले स्टैब्लिश हुआ। काफ़ी वास्ट एम्पायर था। अपने एम्पायर को, अपने साम्राज्य को बढ़ाने का पहले एक ही तरीका था और वो था वॉर। लड़ाई होती थी, युद्ध, और लड़ाई में जो जीतता था, हारने वाले की सारी प्रॉपर्टी, ज़मीन, सब कुछ जीतने वाले को मिल जाती थी। और जब वॉर होता है उसमें बहुत वायलेंस और बहुत ब्लड शेड होता है। इसी से ही अफेक्ट होकर, इसी से ही प्रभावित होकर Asoka ने वॉर को गिव अप कर दिया था। One of the greatest ruler ये रहे हैं हिस्ट्री के। इनके बारे में चैप्टर में और पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter 7 Class-6 History. Roshan's rupees. Roshan clutch the crisp notes. Roshan clutch करती है, क्लच करना मतलब पकड़ना, पकड़ती है क्रिस्प नोट्स को, कड़क नोटों को। कड़क नोट मतलब नए नोट जो होते हैं। That her grandfather had given her, जो उसके ग्रैंडफादर ने उसको दिए थे, ऑन हर बर्थडे, उसके बर्थडे पर। ये देखें, ये रोशन है। While she badly wanted to buy a new CD, वो बहुत चाहती थी कि वो एक नई सीडी खरीदे। She also wanted to just see and feel the brand new notes. वो ये भी चाहती थी कि जो ब्रांड न्यू नोट्स हैं, एकदम नए नोट हैं, इनको वो देखे और फील करे। It was then that she noticed, और फिर वो नोटिस करती है, ध्यान देती है, that all of them had a smiling face of Gandhi ji, कि सभी नोटों पर गांधी जी का एक स्माइलिंग फेस है, मुस्कुराता हुआ फेस है, printed on the right. Note में, सभी नोटों में राइट साइड में गांधी जी का फेस है। एंड अ टाइनी सेट, और एक छोटा सा सेट ऑफ लायंस है ऑन द लेफ्ट। लेफ्ट में लायन का भी सेट है। What were the lions there for, she wondered. अब वो हैरान होती है, वंडर करती है कि ये लायन यहाँ पर क्यों है। गांधी जी तो आप जानते हैं फादर ऑफ नेशन है, इसलिए उनकी पिक्चर है, लेकिन लायन का क्या मतलब है? हमारा तो नेशनल एनिमल भी लायन नहीं है, टाइगर है। इसी के बारे में आगे पढ़ेंगे। और फर्स्ट टॉपिक है हमारा अ वेरी बिग किंगडम, एक बहुत बड़ा राज्य, एन एम्पायर, जिसको एक साम्राज्य कहा जाता है। The lions that we see on our notes and coins, जो लायंस को आप अपने नोट या कॉइन पर देखते हैं, हैव अ लॉन्ग हिस्ट्री, उनकी एक बहुत लंबी हिस्ट्री है। They were carved in stone, वो स्टोन को, पत्थरों को काट कर बनाए गए हैं। पिक्चर में आपको दिखाई दे रहे हैं चार लायंस हैं एक्चुअली, लेकिन एक तरफ से आप देखेंगे तो ऑब्वियसली आपको तीन ही दिखेंगे, लेकिन एक बैक साइड में भी है उधर, ठीक।
पत्थरों को काट कर ये बने and placed on top of a massive stone pillar और फिर इनको प्लेस किया गया, रखा गया एक बहुत बड़े पिलर के ऊपर। ये पिलर है नीचे एट सारनाथ। कहाँ पर है ये? सारनाथ में। जगह का नाम याद रखना, पूछ लिया जाता है कई बार। Ashoka was one of the greatest ruler known to history. Ashok जो थे बहुत महान राजाओं में, महान शासकों में से एक है। And on his instructions inscriptions were inscribed on pillars. और उनकी इंस्ट्रक्शंस पर, मतलब उनके कहने पर, उनके आदेश पर ही ये चीज़ें इंस्क्राइब की गई है, इंस्क्रिप्शंस लिखे गए हैं। इंस्क्रिप्शन हम बोलते हैं किसी चीज़ को काट के जब आप कुछ लिखते हैं। As well as on rock surfaces, ये पिलर्स के ऊपर या फिर कोई पत्थर का सरफेस है कोई, उसके ऊपर इंस्क्राइब किए गए हैं, काट के उनको लिखे गए हैं। Before we find out what was written in these inscriptions, अब आप पूछेंगे इन इंस्क्रिप्शंस में लिखा क्या है, उसको पता करने से पहले let us see why his kingdom was called an empire. पहले ये देखते हैं कि उनके किंगडम को एम्पायर क्यों कहा जाता था, राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता था। The empire that Ashoka ruled was founded by his grandfather. Ashoka जिस किंगडम को रूल करते थे, जिस एम्पायर को रूल करते थे, वो उनके ग्रैंडफादर ने शुरू किया था, जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देखेंगे कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आपसे पूछा जाता है। ये मौर्यन डायनेस्टी है जिसके किंग ये सब रहे हैं। सबसे पहले वो शुरू की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, फिर उनके बेटे और उनके बेटे थे Ashok. More than 2300 years ago, आज से लगभग 2300 साल पहले, Chandragupta was supported by a wise man named Chanakya. Yes, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, आपने प्रोग्राम भी देखा होगा, टीवी में आता है, और बहुत बुद्धिमान ये थे चाणक्य। चाणक्य नीति नाम से एक बुक भी है। तो चाणक्य ने इनको सपोर्ट किया चंद्रगुप्त मौर्य को, और कौटिल्य या फिर उनको कौटिल्य भी कहा जाता है। चाणक्य का ही दूसरा नाम कौटिल्य भी है। Many of Chanakya's ideas were written down in a book called Arthashastra. Underline कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। चाणक्य ने जो बुक लिखी है उसका नाम है अर्थशास्त्र, या फिर ये भी पूछ लिया जाता है अर्थशास्त्र किन्होंने लिखी है। चाणक्य ने। चाणक्य कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के किंगडम में ये थे और बहुत ही वाइस मैन थे, जिन्होंने, जिनकी हेल्प से चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्यन डायनेस्टी शुरू की थी, ये नया साम्राज्य शुरू किया था, ठीक है। अच्छा, डायनेस्टी क्या होती है पहले ये देख लीजिए। डायनेस्टी जिसको हम वंश भी बोलते हैं। When members of same family become ruler one after another, जब एक ही फैमिली में एक के बाद एक रूलर बनते रहे, the family is often called a dynasty. पहले फादर थे, फिर उनका बेटा बना, फिर उनका, तो इस तरीके से ऐसे जब चलता रहता है उसको डायनेस्टी कहा जाता है। The Mauryas, Mauryas were a dynasty. Maurya जो है ये एक डायनेस्टी बन गई थी विद थ्री इंपॉर्टेंट रूलर्स, और इसमें तीन बहुत इंपॉर्टेंट रूलर्स रहे हैं। पहले हैं चंद्रगुप्त मौर्य जिन्होंने शुरू किया था, his son Bindusara, उनके बेटे बिंदुसार एंड बिंदुसार के बेटे अशोक। तो तीनों के नाम आप याद रखेंगे मौर्य डायनेस्टी में। सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य थे, फिर बिंदुसार एंड थर्ड नंबर पर अशोक।
The places where inscriptions of Ashoka have found have been found are marked with red dots. यहाँ पर आपको इंडिया का मैप दिया हुआ है, उसमें रेड डॉट से वो जगह बताई गई है जहाँ पर Asoka के इंस्क्रिप्शंस मिले हैं। उन्होंने इंस्क्राइब कराए थे, पत्थरों पर लिखवाया था कुछ, वो लिखी हुई चीज़ें मिली हैं। They were included within the empire, और ये उनके एम्पायर में ही थी। अब आप उन कंट्रीज़ के नाम बताइए जहाँ पर Asoka के इंस्क्रिप्शंस मिले, और I think यहीं से आप समझ जाएंगे कि क्यों उनके किंगडम को एम्पायर कहा गया। कोई भी किंग आप देखिए, इंडिया के ऊपर बहुत सारे किंग्स ने रूल किया, यहाँ पर मगध था, यहाँ पर कोई और, फिर नीचे फिर मुगल्स आए, समथिंग समथिंग। लेकिन Asoka के टाइम पे पूरे इंडिया में ये आपको दिखाई दे रहा है रेड डॉट्स, प्लस पाकिस्तान में आप देखिए, प्लस अफगानिस्तान में आप देखिए, तीनों ही जगहों से उनके इंस्क्रिप्शंस मिले अशोक के, मतलब इतना बड़ा साम्राज्य था उनका। तो that is why उनको इसको एम्पायर कहा गया, क्योंकि पूरे इंडिया के ऊपर इन्होंने रूल किया है एक टाइम पर, पूरे इस कॉन्टिनेंट के ऊपर। तो जगह आपको बताई हुई है, जैसे लंपाका, कांधार, है ना, तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पर हमें मिलेगी, जैसे लुम्बिनी, कौशाम्बी, सारनाथ। ये देखिए, ये वो जगह है जहाँ पर, ये सारनाथ है जहाँ पर कि वो इंस्क्रिप्शन जो, वो मिला है, फोर लायंस वाला नेशनल एम्बलम है, लिया गया है हमारा। ओके, तो कंट्रीज पूछी गई किन किन देशों में थे, India, Pakistan and current Afghanistan. Okay, there were several cities in the empire marked with black dots on the map. Map पे ब्लैक डॉट्स हैं, कुछ एम्पायर के कुछ शहर दिए हुए हैं। These include the capital Pataliputra, Takshashila and Ujjain. इसमें कैपिटल पाटलिपुत्र, तक्षशिला और उज्जैन है। Takshashila was gateway to north west. Takshashila जो थी वो नॉर्थ वेस्ट का गेटवे था, यहाँ से होकर वो जाते थे। ये देखिए तक्षशिला, ये ना ब्लैक से, तो ये इस तरफ के लिए था। Including Central Asia, Central Asia तक ये फैले हुए थे। While Ujjain lay on the route from north to south India. और उज्जैन जो है वहाँ पर रूट था नॉर्थ टू साउथ जाने का। ये देखिए उज्जैन बिल्कुल ऐसे है, तो ये यहाँ के लिए था, तक्षशिला उधर के लिए था। तीन कैपिटल्स थी इनकी Asoka के टाइम पर, तीन राजधानियाँ थी, एक थी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला। तक्षशिला इधर के लिए नॉर्थ वेस्ट पार्ट जो है, और जो एशिया का पार्ट है उज्जैन नॉर्थ टू साउथ के लिए, एंड पाटलिपुत्र जिसको करंट हम लोग पटना कहते हैं, और ये कैपिटल है बिहार की। Central Asia, Ujjain, south north. Merchants, officials and craft person probably live in these cities. इन शहरों में शायद मर्चेंट्स, यहाँ के जो व्यापारी थे, ऑफिशियल या फिर क्राफ्ट पर्सन जो थे वो रहते होंगे। In other area there were villages of farmers and herders. ये तीन मेन शहर थे और बाकी जो थे वो गांव थे जहाँ पर फार्मर्स, किसान रहा करते थे, हर्डर जानवरों को पालने वाले रहते थे। In some area such as central India there were forest where people gathered forest produce and hunted animal for food. बीच में कुछ ऐसी भी जगह थी जहाँ पर कि लोग अभी तक भी फॉरेस्ट से फूड को गैदर करते थे, मतलब फार्मर नहीं थे, जैसे हम लोगों ने पहले देखा वैसे ही वो जी रहे थे और एनिमल्स को हंट किया करते थे। People in different parts of the empire spoke different languages. अलग अलग एम्पायर के में जगह जगह के लोग, क्योंकि बहुत वास्ट एम्पायर था तो अलग अलग लैंग्वेज बोला करते थे, जैसे इंडिया में आपको आज भी देखने को मिलता है। They probably are different kind of food.
Ate different kind of food, वो अलग अलग टाइप के फूड खाते होंगे। And wore different kind of cloth as well, और अलग अलग टाइप के क्लोथ्स भी पहनते होंगे। Okay, how are empire different from kingdom? Empires kingdom से कैसे डिफरेंट है, साम्राज्य राज्यों से कैसे अलग है, और क्यों मौर्यन डायनेस्टी का ये जो पूरा किंगडम है इसको एम्पायर कहा गया। Emperors need more resources than kings. Kings राजा, एम्परर सम्राट, सम्राटों को राजाओं से ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए, ज़्यादा सामान चाहिए, because empire are larger than kingdom, क्योंकि एम्पायर्स जो होते हैं, साम्राज्य जो होते हैं, वो किंगडम से काफ़ी बड़े होते हैं। And need to be protected by big armies, और बहुत बड़ी आर्मीज इनको प्रोटेक्ट करती है। So also they need a large number of officials who collect taxes, और इसमें बहुत सारे ऑफिशियल्स भी होते हैं, अधिकारी भी होते हैं जो कि टैक्स कलेक्ट करते हैं। ओके, तो दो तरीके से ये अलग है। सबसे पहले तो बहुत बड़ा सा, बहुत बड़े एरिया में फैले होते हैं एम्पायर्स, किंगडम छोटे होते हैं, और ये इनको ज़्यादा रिसोर्सेज, ज़्यादा सामान चाहिए, ज़्यादा संसाधन चाहिए, बड़ी आर्मी चाहिए प्रोटेक्ट करने के लिए। जितना बड़ा एम्पायर उतने ही ज़्यादा ऑफिशियल्स होंगे, अलग अलग जगहों से टैक्स कलेक्ट करके लाएंगे and everything. Okay, next, ruling the empire. अब हम बात करेंगे कि इन पर रूल कैसे किया जाता था। As an empire was so large, क्योंकि एम्पायर बहुत बड़े होते थे, different parts were ruled differently, अलग अलग पार्ट्स अलग तरीके से रूल किए जाते थे, उन पर अलग तरीके से शासन किया जाता था। The areas around Pataliputra was under the direct control of the emperor. जो पाटलिपुत्र के आसपास का एरिया था वो एम्परर के डायरेक्ट कंट्रोल में था, उसको वो सीधा देखते थे, क्योंकि इतना बड़ा देश है। देखिए एक राजा, पहले इतनी फैसिलिटीज़ भी नहीं थी, मोबाइल एंड समथिंग, लोग पैदल ही जाते थे, तो कहाँ तक वो ध्यान रखेगा। तो ये एरिया जो है पाटलिपुत्र के आसपास का, इस पर वो डायरेक्ट नज़र रखता था, यहीं पर शायद राजा रहता होगा। This okay, uh, was control. This mean that officials were appointed to collect taxes from farmers, herders, craft person and traders who lived in villages and towns in the area. जो उस टाउन में, उस एरिया में, उस शहर में, गांव में रहता है, वहीं के लोगों को ऑफिशियल बनाया जाता था कि देखिए आप ऑफिशियल है, आप अधिकारी है, आप यहाँ के फार्मर्स से, ट्रेडर्स से, क्राफ्ट पर्सन, व्यापारी, जो भी यहाँ पे लोग हैं सभी से टैक्स कलेक्ट करेंगे। राजा को इतनी बड़ी आर्मी को रखना है, खिलाना है, अपने आप वैसे भी वो कुछ करता नहीं है एज सच, मतलब प्रोडक्शन नहीं करता है ऑब्वियसली। तो इतने लोग, इतने सारे दरबार में लोग होते हैं, इतने सारे लोगों के लिए खाना, ये सब चीज़ें, पैसा बहुत चाहिए, तो कहाँ से आता है? ये लोगों से टैक्स कलेक्ट करके आता है। जितना आपका साम्राज्य है उसमें जो भी लोग, मान लीजिए कोई किसान है, उसके पास टेन क्विंटल्स गेहूँ हुआ तो वो वन क्विंटल गवर्नमेंट को देगा। आजकल भी तो हम लोग टैक्स देते हैं, तो ये पहले से ही चला हुआ आ रहा था। तो वहीं गांव के एरिया में, शहर के एरिया में लोगों को अपॉइंट कर दिया जाता था कि वो टैक्स लेंगे लोगों से। Officials also punished those who disobeyed the ruler's order. जो रूलर के ऑर्डर को डिसओबे करते थे, मानते नहीं थे, उनको पनिश भी किया जाता था।
उनको दंड भी दिया जाता था। ऑफिशियल्स ही वो काम करते थे, अधिकारी ही। Many of these officials were given salaries, इनमें से कई ऑफिशियल्स को सैलरी भी मिलती थी, तनख्वाह जैसे आजकल मिलती है अधिकारियों को। Messengers were sent to and fro and spies kept to a watch on these officials. Messages to and fro मतलब राजा से इनके पास, इनसे राजा के पास आते जाते रहते थे, ये कांटेक्ट करते थे राजा से। और स्पाई, स्पाई हम कहते हैं जासूसों को। अब ये ना हो कि ये अपने आप में बगावत कर दे, राजा के खिलाफ चले जाए, इसलिए इनके ऊपर स्पाई भी रखे जाते थे। कहीं ऐसा तो नहीं है ज़्यादा टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, सरकार को कम दे रहे हैं, लोगों को परेशान कर रहे हैं, तो स्पाई भी होते थे जो इन पर भी नज़र रखते थे। Okay, and of course the emperor supervise them all, और ऑब्वियसली जो एम्परर था वो तो इनको सुपरवाइज करता ही था, with the help of members of the royal family and senior ministers. अब ये नहीं कि वह खुद ही देखेगा, उसके कुछ सीनियर मिनिस्टर्स और कुछ जो रॉयल फैमिली के मेंबर्स थे वो इसको देखते थे, उनके ऊपर कंट्रोल रखते थे। देर वर अदर एरियाज और प्रोविंसेस, वहाँ पर कुछ और भी एरियाज या प्रोविंसेस, छोटे-छोटे प्रांत भी होते थे। Each of these was ruled from provincial capital, ये प्रोविंशियल कैपिटल से कंट्रोल किए जाते थे। दो प्रोविंशियल कैपिटल हमने देखी, तक्षशिला और उज्जैन। तो कहने का मतलब है ये प्रोविंशियल कैपिटल है दोनों, तीनों ही कैपिटल, लेकिन तक्षशिला और उज्जैन प्रोविंशियल थी, प्रोविंस की थी। ये इधर वाले प्रोविंस की प्रांतों की, ये इधर वाले प्रांतों की, लेकिन मेन जो थी वो पाटलिपुत्र थी, जहाँ पर किंग रहा करता था और इस एरिया पर डायरेक्टली कंट्रोल रखता था। Okay, okay, province such as Taxila, although there was some amount of control from Pataliputra. ऐसा नहीं है कि पूरा यहाँ पे जो इनके प्रोविंशियल किंग्स जो हैं, यहाँ पे जिन ऑफिशियल्स को सौंपा गया पूरा ही उनको देख लिया, नहीं, पाटलिपुत्र से भी मतलब मेन जो कैपिटल है उससे भी इन पर नजर रखी जाती थी। And the royal princes were often sent as governors, और यहाँ पर जो रॉयल प्रिंस हैं, राजकुमार जो है रॉयल फैमिली के, उनको भेजा जाता था गवर्नर्स बना के। Local customs and rulers were probably followed, और उसके बाद लोकल कस्टम्स जो यहाँ की कुछ लोकली परंपराएं थी, कुछ रूल्स थे, उन्हीं को ये फॉलो करके इन पर रूल किया करते थे। ठीक है, तो पूरा ही मौर्यन एम्पायर था, लेकिन यहाँ पर राजा रहेगा, पूरा कंट्रोल करेगा। यहाँ पर उसने अपने कुछ इन दोनों जगहों पर कुछ, अ, रॉयल फैमिली के कुछ राजकुमार भेज दिए जिनको गवर्नर कहा जाता था। राजा यही है, गवर्नर्स इनको इन एरिया को पूरा कंट्रोल करते थे। चलिए आगे आते हैं। Beside there was, there were vast areas between these centres, इनके बीच में भी बहुत सारा एरिया बचता है। Here the Mauryas try to control roads, try to control roads and rivers which were important for transport and to collect whatever resources were available as tax and tribute. बीच में जो एरिया बचता है वहाँ पर भी ये लोग रोड बनाकर या फिर रिवर पर अपना कंट्रोल करके कंट्रोल कर रहे थे मौर्यंस जो थे। और क्योंकि ये रोड और रिवर्स उगा, फ़सलें उगाने के लिए रोड ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत ज़रूरी है और जो भी यहाँ पे उनको रिसोर्स मिलते थे उसको भी ये लोग ले लेते थे। समझ गए? ये देखिए यहाँ पर उज्जैन से यहाँ हो रहा है कंट्रोल, इससे यहाँ हो रहा है, बीच में ये जो इतना एरिया बच रहा है ऐसे ऐसे, ऐसा नहीं है कि इसलिए छूट गया, यहाँ पर कोई नहीं था, इस, इस पर रोड वो बना दी, बाकी जो कुछ रिसोर्सेज मिले जंगलों से लकड़ी ले ली, यहाँ पे भी मतलब कि उनका ही कंट्रोल था एक तरीके से। भले ही वहाँ पे कोई उन्होंने बड़ा शहर नहीं बसाया, लेकिन जो वहाँ पे लोग रहते थे उनसे भी ये लोग टैक्स कलेक्ट करते थे। Okay, for example the Arthashastra tells us, Arthashastra वो बुक है जो कि कौटिल्य ने लिखी है, चाणक्य ने लिखी है। तो अर्थशास्त्र हमें बताती है that the north west was important for blankets, कि नॉर्थ वेस्ट जो है वहाँ पर ब्लैंकेट्स बहुत अच्छे होते हैं। नॉर्थ वेस्ट इंडिया का कौन सा पार्ट है? ये ऊपर वाला हमने देखा भी है, कश्मीर में बहुत अच्छे ब्लैंकेट, पश्मीना वुल मिलती है, ठंड बहुत ज़्यादा होती है, लोग भेड़े पालते हैं, तो वो ब्लैंकेट्स के लिए फेमस था। South India for its gold, South India में प्लेट्यूज बहुत सारे हैं, वहाँ पर गोल्ड मिलता था, सोना एंड प्रीशियस स्टोन, कुछ कीमती पत्थर मिलते थे। It is possible that these resources were collected as tribute, और ये ट्रिब्यूट के तौर पे वहाँ से लिए जाते थे कि ट्रिब्यूट दिया है हमने एक तरीके से। ट्रिब्यूट टैक्स की तरह नहीं था कि आपको देना ही है, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। ट्रिब्यूट क्या होता है? Unlike taxes which were collected on regular basis, taxes तो रेगुलर बेसिस पर कनेक्ट कलेक्ट किए जाते थे, इकट्ठे किए जाते थे, लेकिन उनकी तरह नहीं। Tribute was collected as and when it was possible from people who gave a variety of things. ये तब कलेक्ट किया जाता था जब लोग देना चाहे और दे सके, पॉसिबल हो उनके लिए, मोर और लेस विलिंगली, अपनी इच्छा से या फिर जो भी है अपनी इच्छा से जो देना चाहते थे उसको ट्रिब्यूट कहा जाता है। ओके, टैक्स आपको देना ही है, ट्रिब्यूट आप जो अपनी इच्छा से किसी को एक्स्ट्रा देना चाहे उसको कहा जाता था। There were also the forested region, बीच में बहुत सारा रीजन ऐसा भी था जिसमें जंगल्स थे, जंगल थे। People living in these areas were more or less independent, यहाँ पे जो लोग रहते थे वो इंडिपेंडेंट थे, अपने आत्मनिर्भर थे। फॉरेस्ट से लकड़ी इकट्ठा की, उसी को जला लिया, वहाँ से उनको खाने का सामान मिल गया, मतलब राज्य से, राजाओं से, इनसे उनको ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं था। But may have been expected to provide elephants, तो इनको कहा जाता था ठीक है तुम जंगल में रहते हो, तुम हमें एलिफेंट्स दो, हाथी दो, लड़ाई में जो काम आएंगे, टिम्बर दो, लकड़ी दो, हनी शहद दो, वैक्स दो। मौर्यन ऑफिशियल्स जो थे वो इनसे भी ये सामान लेते थे। कहने का मतलब है जहाँ पर डायरेक्ट कंट्रोल नहीं था, शहर नहीं था, वहाँ से भी कुछ ना कुछ बेनिफिट जो है वो लिया जाता था। तो मोर और लेस पूरे ही जगहों पर, सभी जगहों पर मौर्यंस का जो कंट्रोल है वो बना हुआ था। अब हम बात करते हैं the emperor and the capital city, राजाओं की और जो उनकी कैपिटल सिटी है, राजधानी उनकी। Megasthenes was an ambassador who was sent to the court of Chandragupta. Ambassador ऐसे होते थे, मान लीजिए राजा है, उसके वो अपने किंगडम से, अपने एम्पायर से किसी दूर एम्पायर में अपने यहाँ के किसी आदमी को भेजता था देखने के लिए कि वहाँ पर किस तरीके से काम होता है, कैसे राजा ने कंट्रोल करता है, ताकि वहाँ से कुछ चीज़ें सीख सके। ओके, तो मेगस्थनीज एक एम्बेसडर थे जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में उनको भेजा गया था, यानी कि मौर्य का जो फर्स्ट एम्पायर थे वो चंद्रगुप्त थे, वहाँ पर वो आए थे Megasthenes by a Greek ruler. एक ग्रीक रूलर ने उनको भेजा था, वेस्ट एशिया में ग्रीक है, जिनका नाम था सेल्यूकस निकेटर। जो रूलर थे वहाँ के ग्रीक के, उनका नाम था सेल्यूकस निकेटर। उन्होंने अपने यहाँ के एक एम्बेसडर को यहाँ भेजा, एम्बेसडर का नाम था मेगस्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त के साम्राज्य में आए थे। ओके, तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट यहाँ से निकल गई इस एक पैराग्राफ से। मेगस्थनीज रोज ऑन, और इन चीज़ों से भी बहुत पता लगता है क्योंकि यहाँ पर जो उसने ऑब्जर्व किया वो जाके अपने वहाँ पर लिखता था, बताता था। फिर हम पढ़ते हैं दूसरे देशों से उनको मंगा के, तो पता लगता है कि कैसा इंडिया में एक्चुअली में कैसा था, क्योंकि राजा जो लिखते हैं ऐसा कहा जाता है इंडिया में आप रूल कर रहे हैं, आप लिखेंगे अपनी तारीफ़ें ही लिखेंगे, एक्चुअल जो चीज़ें हैं वो कई बार एम्बेसडर जो वहाँ से आए या फिर यहाँ से किसी दूसरी जगह गए वहाँ से पता लगती है हमें चीज़ें। तो देखिए मेगस्थनीज ने क्या लिखा हुआ है जो उन्होंने देखा, यहाँ पर उनके डिस्क्रिप्शन का एक पार्ट आपको दिया हुआ है। उन्होंने लिखा, on occasion the occasions on which the emperor appears in public are celebrated with grand royal processions. जब एम्परर जो थे वो पब्लिक में आते थे, लोगों के बीच में आते थे, तो बहुत शोभा यात्रा उस टाइम पर निकाली जाती थी, रॉयल प्रोसेशन होता था, जैसे कि रथ में बैठ के आए हैं, बाजे बज रहे हैं, इस तरीके से सेलिब्रेट किया जाता था उस टाइम को। He is carried in a golden palanquin, वैसे हिंदी में इसको कहा जाता है पालकी। ओके, तो देखिए वो सोने की पालकी में, सोने की पालनकीन में आते थे। His guards rides elephant decorated with gold and silver. उन राजा के जो गार्ड थे, जो उनके अंगरक्षक थे, वो एलिफेंट के ऊपर आते थे, एलिफेंट को सोने और चांदी से सजाया हुआ होता था। Some of the guards carry trees on which live birds including a flock of trained parrots. कुछ गार्ड्स देखिए पेड़ों को ही लेके अपने साथ चलते थे जिनके ऊपर बर्ड्स रहती थी, चिड़िया रहती थी, और ट्रेंड पैरट्स भी होते थे। अब आप कहेंगे चिड़िया कैसे उसमें चल रही है, इतना शोर सुन के तो चिड़िया वैसे ही उड़ जाएंगी, लेकिन कुछ पैरट्स होते थे जिनको ट्रेन किया जाता था। शान और शौकत के लिए ऐसा कुछ नहीं है। Circle about the head of the emperor, जो कि एम्परर के सर के चारों तरफ घूमते रहते थे। सोचिए क्या नज़ारा होता होगा। The king is normally surrounded by armed women. King जो है वो सराउंडेड रहता था, उसके चारों तरफ आर्म्ड वुमेन होती थी, लेडीज होती थी जिनके हाथ में हथियार होते होंगे। He is afraid that someone may try to kill him. ऐसे कई इंसिडेंट हिस्ट्री में आपको मिलेंगे भी जहाँ पे राजा पब्लिक में आया, किसी ने उसको मार दिया, तो उसको डर रहता था कि कोई उसको मारने की कोशिश कर सकता है, इसलिए पूरा प्रोटेक्शन से वो आता था। He had special servants to taste the food before he eats. खाने से पहले कुछ सर्वेंट होते थे जिनको टेस्ट करना पड़ता था खाना, पहले वो टेस्ट करते थे, अगर उनको कुछ नहीं हुआ फिर राजा खाता था। He never sleeps in the same bedroom for two nights. किसी भी एक बेडरूम में वो दो रात तक नहीं सोता था। कहीं किसी को पता लग गया यहाँ पर राजा सोया और रात को उस पर हमला ना कर दे, तो जगह चेंज करता रहता था। तो ये कुछ चीज़ें मेगस्थनीज ने लिखी है यहाँ से जाने के बाद। तो इस तरीके से जो है एम्परर्स वो शो ऑफ करते थे चीज़ों को। And about Pataliputra he wrote, और देखिए पाटलिपुत्र के बारे में उन्होंने क्या लिखा, पाटलिपुत्र जिसे आजकल आप पटना कहते हैं। This is a large and beautiful city. Pataliputra जो थी वो बहुत बड़ी और बहुत सुंदर शहर था। It is surrounded by a massive wall. पूरे शहर के चारों तरफ बहुत ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई थी। It has 570 towers and 64 gates. उसमें 570 टावर्स थे। टावर के ऊपर आदमी रहता है ताकि दूर से अगर कोई आ रहा है आक्रमण करने के लिए वो देख ले। और 64 गेट्स थे जहाँ से एंटर कर सकते थे आप उस शहर में। The houses of 2 and 3 stories, घर जो थे वो 2 मंजिल या 3 मंजिल थे। Are built of wood and mud brick, वो लकड़ी के या फिर, अ, मड ब्रिक मिट्टी की ईंटों के बने हुए थे। The king's palace is also of wood, जो, अ, उसका पैलेस था राजा का महल जो था वो भी लकड़ी का बना होता था। And decorated with stone carvings, और उसमें पत्थर को काट के कार्विंग्स की होती थी। It is surrounded with guards and enclosure for keeping birds, माफ़ करिएगा गार्डन्स, उसके चारों तरफ गार्डन्स थे और कुछ ऐसे एनक्लोजर्स बसेरे थे जिनमें कि चिड़ियाओं को रखा जाता था, मतलब चिड़िया की तरफ थोड़ा ज़्यादा वो था मौर्यंस का। ओके, तो ये उन्होंने पाटलिपुत्र के बारे में लिखा है। तो आई थिंक इतना कुछ पढ़ के आप समझ गए होंगे क्यों इसको एम्पायर कहा गया। इतने वास्ट उसमें फैला हुआ है, इतनी शानदार इसकी कैपिटल है, इतना राजा का देखिए क्या रुतबा है। Okay, so that's all for now, अभी के लिए इतना ही। Rest of the topics we will cover in another video. अभी मौर्यंस के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी। Thank you so much for watching. Remaining topics part 2 में कवर करेंगे।